हेलो, आज का टॉपिक है नेत्र दृष्टि दोष व उनका निवारण। Defects in eye vision and their correction. ये जितेंद्र शर्मा पीपीएस के द्वारा दिया गया टॉपिक है। नंबर फर्स्ट, डिजीज निकट दृष्टि दोष, जिसे मायोपिया कहते हैं। इस रोग में व्यक्ति को निकट की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, किंतु दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इसे निकट दृष्टि दोष के नाम से जानते हैं। क्योंकि इस रोग के अंदर हम देखते हैं कि वस्तु से जो प्रकाश की किरणें आती है, वो नेत्र लेंस को पार करने के बाद रेटिना पे ना बन के रेटिना के सामने बन जाती है। प्रतिबिंब रेटिना के सामने बनने के कारण हमें निकट की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इसी को मायोपिया कहा जाता है। इस रोग के निवारण के लिए सेकंड चित्र में देखते हैं तो इस रोग के निवारण के लिए अवतल लेंस यानी कॉन्केव लेंस का उपयोग करते हैं। कॉन्केव लेंस के उपयोग से प्रतिबिंब रेटिना के सामने ना बनकर रेटिना पर बनता है। प्रतिबिंब रेटिना पर बनने से निकट दृष्टि दोष का निवारण किया जा सकता है। नंबर सेकंड, दूरदृष्टि दोष या दीर्घ दृष्टि दोष, जिसे हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं। इस रोग में व्यक्ति को दूर की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इसे दूरदृष्टि दोष या हाइपरमेट्रोपिया कहा जाता है। इस रोग में जैसा कि चित्र में दिख रहा है, वस्तु से निकलने वाली जो प्रकाश की किरणें नेत्र लेंस को पार करने के बाद प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है, इस कारण ये रोग उत्पन्न होता है। इस रोग के निवारण के लिए उच्च क्षमता का उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करते हैं, जो सेकंड चित्र में दिख रहा है। जब हम उत्तल लेंस या कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करेंगे तो प्रतिबिंब रेटिना पर बनने लग जाएगा, जिससे कि इस रोग का निवारण किया जा सकता है। इसके अलावा तीसरा रोग है जरा दूरदृष्टिता या प्रेसबायोपिया। आयु में बढ़ने के साथ साथ जब नेत्र लेंस की मांसपेशियां कमजोर हो जाती है तो व्यक्ति को ना तो दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है ना पास की। इस रोग को हम जरा दूरदृष्टिता या प्रेसबायोपिया कहते हैं। इस रोग के निवारण के लिए डी फोकसी लेंस का उपयोग करते हैं, जिसमें कि ऊपर वाला भाग अवतल लेंस का होता है और नीचे वाला भाग उत्तल लेंस का होता है। चौथा रोग है दृष्टि वैषम्य या एस्टिग्मेटिज्म। इस रोग के अंदर कॉर्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण ये रोग होता है, जिससे व्यक्ति को ऊर्ध्वाधर व क्षैतिज रेखाओं में विभेद महसूस नहीं हो पाता है, जिससे कि उसको एक साथ ऊर्ध्वाधर व क्षैतिज रेखाएँ दिखाई नहीं देती है। इस रोग के निवारण के लिए बेलनाकार लेंस का उपयोग किया जाता है। और लास्ट रोग है मोतियाबिंद या कैटरेक्ट, जिसमें व्यक्ति की आयु बढ़ने बढ़ने के कारण नेत्र लेंस की पारदर्शिता कम हो जाती है, जिससे व्यक्ति को धुंधला दिखाई देने लगता है। इस रोग के निवारण के लिए शल्य क्रिया ऑपरेशन के द्वारा इंट्रा ऑक्यूलर लेंस को लगाया जाता है।